Hello everyone, welcome to RBGood Ideas. इस सेशन में हम लोग class 10 hindi course a की बुक क्षितिज भाग एक के गद्य खंड का पहला लेसन Netaji Ka Chashma करेंगे। हम लोग इस पार्ट को बहुत अच्छी तरह समझेंगे भी और इसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी करेंगे। तो सेशन स्टार्ट करते हैं। कहानी Netaji Ka Chashma में देशभक्ति का संदेश दिया गया है। साथ ही इस कहानी में ये भी बताया गया है कि देशभक्ति का मतलब केवल ये नहीं है कि आप जिस देश या क्षेत्र में रहते हैं केवल उसी से प्यार कीजिए, बल्कि उस क्षेत्र के पेड़ पौधों, पशु पक्षी, नदी, पहाड़, झरनों और वहाँ के नागरिकों से प्रेम करना और उनकी भलाई और रक्षा के लिए काम करना भी देशभक्ति है। इस कहानी में लेखक ने कैप्टन नामक चश्मा बेचने वाले एक साधारण और गरीब आदमी के माध्यम से हमें ये संदेश दिया है और ये भी बताया है कि हमारे देश के अधिकतर लोग ऐसे देशभक्तों के काम की तारीफ नहीं करते बल्कि और हंसी उड़ाते हैं। कैप्टन के माध्यम से लेखक ने उन अनगिनत गुमनाम देशभक्तों को याद किया है जिन्होंने गुमनाम रहते हुए भी देश की भलाई के लिए काम किया और देश के महापुरुषों के सम्मान और आदर को जीवंत रखा। कहानी Netaji Ka Chashma के लेखक स्वयं प्रकाश हैं। ये हिंदी साहित्य के एक प्रसिद्ध कहानीकार हैं। इनका जन्म 1947 में मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ था। इन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की और नौकरी के लिए राजस्थान चले गए। भोपाल से छपने वाली एक मैगजीन वसुधा के संपादन से भी जुड़े रहे। भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। सूरज कब निकलेगा, आएंगे अच्छे दिन भी, आदमी की जात का आदमी और संधान इनके प्रसिद्ध कहानी संग्रह हैं। इनके कुल 13 कहानी संग्रह छपे। इन्होंने कई उपन्यास भी लिखे जिनमें से बीच में विनय और ईंधन काफ़ी मशहूर हैं। उपन्यास को English में नॉवेल भी कहते हैं। स्वयं प्रकाश ने अपनी कहानियों में मध्यम वर्गीय जीवन का चित्रण किया है। इनकी कहानियों में आम आदमी के शोषण पर कटाक्ष किया गया है। स्वयं प्रकाश की लेखन शैली प्रभावपूर्ण है। इनकी कहानियाँ रोचक और वर्णनात्मक हैं। इन्होंने अपनी रचनाओं में तत्सम और देशज शब्दों का बड़ा अच्छा उपयोग किया है, जिससे ये रचनाएं बहुत रोचक और प्रभावी बन जाती हैं। कहानी Netaji Ka Chashma 5 भागों में बांटी जा सकती है। हलदार साहब हर 15वें दिन कंपनी के काम से एक कस्बे से गुजरते हैं। उस कस्बे में कुछ पक्के मकान, एक छोटा सा बाजार, 2 स्कूल, एक सीमेंट कारखाना, खुली छतों वाले 2 सिनेमा हॉल और एक नगर पालिका है। इसी कस्बे के मेन मार्केट के मुख्य चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक संगमरमर की मूर्ति लगी हुई है।
जब हालदार साहब ने उस मूर्ति को देखा तो उन्हें लगा कि नगर पालिका के किसी कर्मचारी ने बहुत हड़बड़ी में इसे लगवाया होगा, क्योंकि मूर्ति का चश्मा संगमरमर का बना हुआ नहीं था, चश्मा असली था। दूसरी बार जब हालदार साहब इस कस्बे से गुजरे तो उन्होंने देखा कि इस बार मूर्ति पर दूसरा चश्मा लगा हुआ था। हालदार साहब ने पान वाले से इसका कारण पूछा। पान वाले ने बताया कि कैप्टन चश्मे को बदलता रहता है। हालदार साहब को लगा कि कैप्टन या तो कोई भूतपूर्व सैनिक होगा या फिर नेताजी की फौज का कोई सिपाही रहा होगा या उनका कोई सहयोगी रहा होगा। हालदार साहब ने पान वाले से पूछा कि ये कैप्टन कौन है, क्या वो कोई फौजी है? तो पान वाले ने मजाक उड़ाते हुए कहा कि वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में। हालदार साहब ने देखा कि कैप्टन एक बहुत बूढ़ा, लंगड़ा और मरियल सा आदमी है जिसके सिर पर गांधी टोपी और आंखों पर काला चश्मा है। वो घूम घूम कर चश्मा बेचता है। अगर कोई ग्राहक मूर्ति पर लगा चश्मा मांगता है तो कैप्टन मूर्ति का चश्मा उतार कर ग्राहक को दे देता है और मूर्ति पर दूसरा चश्मा या फ्रेम लगा देता है। हालदार साहब को पान वाले ने बताया कि मूर्तिकार समय की कमी के कारण चश्मा बनाना भूल गया, बिना चश्मे की मूर्ति लगा भी दी गई। कैप्टन को बिना चश्मे की मूर्ति अच्छी नहीं लगती थी, इसलिए वो मूर्ति पर एक चश्मा या फ्रेम लगा देता था। हालदार साहब दो साल तक मूर्ति पर चश्मे को बदलते हुए देखते रहे, लेकिन एक बार जब वो उस कस्बे से गुजरे तो उन्होंने देखा कि मूर्ति पर चश्मा या फ्रेम लगा हुआ नहीं है। अगली बार भी ऐसा ही हुआ तो उन्होंने पान वाले से मूर्ति पर फ्रेम ना होने की वजह पूछी। पान वाले ने बताया कि कैप्टन मर गया। हालदार साहब को बहुत दुख हुआ कि अब मूर्ति बिना चश्मे के ही रहेगी। अगली बार जब हालदार साहब कस्बे से गुजरे तो उन्होंने सोचा कि वो मूर्ति को नहीं देखेंगे, लेकिन चौराहे से गुजरते हुए उनकी नज़र अनायास मूर्ति पर पड़ ही गई। उन्होंने देखा कि मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगा है जिसे शायद किसी बच्चे ने लगाया होगा। हालदार साहब को संतोष हुआ कि बड़ों के साथ कुछ बच्चों में भी देशभक्ति की भावना बची हुई है। इस तरह यह कहानी इस चरम बिंदु के साथ और संदेश के साथ समाप्त होती है। अब हम लोग इस कहानी के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। मैं केवल प्रश्न पढ़ूंगा, उत्तर हर प्रश्न के नीचे दिए हैं, आप लिख लीजिए। पहला सवाल, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? दूसरा सवाल, मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा क्या उम्मीद जगाता है? तीसरा सवाल, हालदार साहब मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगा देख भावुक क्यों हो उठे?
चौथा सवाल, पान वाले का एक रेखा चित्र प्रस्तुत कीजिए। पांचवा सवाल, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल। कैप्टन के प्रति पान वाले की इस टिप्पणी पर अपनी प्रतिक्रिया लिखिए। छठा सवाल, जब तक हालदार साहब ने कैप्टन को साक्षात देखा नहीं था तब तक उनके मानस पटल पर उसका कौन सा चित्र रहा होगा? ये है सवाल नंबर छः का उत्तर। सवाल नंबर सात है, कस्बों, शहरों, महानगरों के चौराहों पर किसी न किसी क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति की मूर्ति लगाने का प्रचलन सा हो गया है। कौन नंबर है, इस तरह की मूर्ति लगाने के क्या उद्देश्य हो सकते हैं? इसका ख नंबर है, आप अपने इलाके के चौराहे पर किस व्यक्ति की मूर्ति स्थापित करवाना चाहेंगे और क्यों? इसका गौ नंबर है, उस मूर्ति के प्रति आपके एवं दूसरे लोगों के क्या उत्तरदायित्व होने चाहिए। और ये रहा सवाल नंबर सात का उत्तर, क, ख, ग तीनों। प्रश्न संख्या आठ है, नेताजी की मूर्ति देखने में कैसी थी? प्रश्न संख्या नौ है, कैप्टन कौन था, उसे कौन सी बात आहत करती थी? सवाल नंबर दस है, कैप्टन यानी चश्मे वाला मूर्ति का चश्मा बार बार क्यों बदल देता था? नेताजी का चश्मा पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए। सवाल नंबर दस का शेष उत्तर ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चश्मे वाला नेताजी से क्षमा क्यों मांगता था? क्वेश्चन नंबर बारह है, कैप्टन चश्मे वाले का एक रेखा चित्र प्रस्तुत कीजिए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हालदार साहब हमेशा चौराहे पर रुककर नेताजी की मूर्ति को क्यों निहारते थे? अगला सवाल है, एक बार फिर कस्बे से गुजरते हुए हालदार साहब को चौराहे की दुकानें तथा पान की दुकानें भी बंद मिली तो उन्हें क्या असुविधा हुई होगी तथा उन्होंने कैसा अनुभव किया होगा?
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मूर्ति के चेहरे पर सरकंडे का बना चश्मा लगा देखकर हालदार साहब की आंखें क्यों भर आईं? क्वेश्चन नंबर सोलह है, यदि हालदार साहब को नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगा नहीं मिलता तो उनके मन में किस प्रकार का भाव आता? क्वेश्चन नंबर सत्रह, आपके विचार से पान वाला या कैप्टन में से असली लंगड़ा कौन है? तर्क सहित उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, जो कि लास्ट क्वेश्चन है, नेताजी का चश्मा पाठ का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। तो इस सेशन में बस इतना ही। Take care and good bye.